पिछले 38 दिनों से लगातार प्रदर्शन कर रहे डॉक्टर्स को ममता सरकार ने पांचवी और आखिरी बार बातचीत करने के लिए बुलाया, यानी कि मीटिंग के लिए बुलाया है। आपने देखा है कि पिछले कुछ दिनों से लगातार बातचीत करने की कोशिश की जा रही, क्योंकि 9 सितंबर को जब कोर्ट में सुनवाई हुई थी तब भी बात रखी गई थी कि जूनियर डॉक्टर्स जितने भी हैं वो सभी हड़ताल पर और उसके चलते मरीजों को खासी परेशानी हो रही है और हिदायत दी गई थी ममता सरकार को कि जल्द ही सभी डॉक्टर्स को मीटिंग के लिए बुलाया जाए और उन्हें बोला जाए कि 10 सितंबर को सभी काम पर वापस लौटे, वरना उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। और तब से ही ममता सरकार लगातार बातचीत करने की कोशिश कर रही है, लेकिन डॉक्टर्स के साथ मीटिंग सफल नहीं हो पा रही है। कुछ ना कुछ जो आ, मांग रख रहे हैं डॉक्टर्स वो ममता सरकार मानने के लिए तैयार नहीं है और जो लाइव स्ट्रीमिंग को लेकर बार बार बात हो रही है, देखना यह है कि आज शाम को होने वाली बैठक में क्या ये बातचीत सफल हो पाती है या नहीं। अब आपको हम बारी बारी से ये बताने जा रहे हैं कि आखिरकार कोलकाता रेप मर्डर मामले में अभी तक क्या कुछ खास हो पाया है। अभी हाल ही में एक बार फिर से सुनवाई होने वाली है और इसके पहले सीबीआई ने जो रिपोर्ट सौंपी है उसको लेकर भी स्थिति स्पष्ट करेंगे और साथ ही दो प्रमुख गिरफ्तारियां 14 सितंबर को हुई हैं और इन दो प्रमुख गिरफ्तारियों के बाद किस तरीके के आसार बन रहे हैं वो भी आपको बताएंगे। कुल तीन गिरफ्तारियां अभी तक सीबीआई ने की हैं। आप ये देखिए कि पांच बजे जो बैठक होगी उसका अपडेट तो आपको दिया ही जाएगा और बंगाल के प्रिंसिपल सेक्रेटरी मनोज पंत ने जूनियर डॉक्टर्स को मेल करके बैठक के लिए बुलाया है। अब देखना है कि इस बैठक में क्या होने वाला है। दरअसल पांचवी और आखिरी मुलाकात के लिए इनवाइट किया गया है और ये कहा गया है कि इसकी भी लाइव स्ट्रीमिंग नहीं होगी, जिसकी डॉक्टर्स लगातार मांग कर रहे हैं। शाम पांच बजे होने वाली बैठक में डॉक्टर्स पहुंचते हैं कि नहीं, ये देखना होगा। वहीं दूसरी तरफ चौदह सितंबर को जो बैठक बुलाई गई थी, दरअसल इसमें पंद्रह डॉक्टरों को बुलाया गया था, लेकिन लाइव स्ट्रीमिंग नहीं होने की वजह से डॉक्टर्स काफी नाराज हो गए थे और उनका ये कहना था कि मीटिंग बुलाई जरूर गई है, लेकिन जो उन्होंने मांग रखी अपनी उसे पूरा नहीं किया गया और इसके चलते इस बैठक में शामिल नहीं हुए डॉक्टर्स। इसके पहले भी कुछ मीटिंग्स बुलाई गई थी लगातार, क्योंकि 10 तारीख से बात करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन वो मीटिंग नहीं हो पा रही है। देखिए, जूनियर डॉक्टर्स की जो पांच प्रमुख मांगे हैं वो आपको पहले बता दें। दरअसल रेप मर्डर के जो सबूत हैं उससे छेड़खानी का आरोप लगा रहे हैं डॉक्टर्स। उनका ये कहना है कि जितने लोगों ने भी छेड़खानी की है सबूतों के साथ उनकी गिरफ्तारी की जाए और उन्हें सजा मिले। मेडिकल कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल sandip ghosh के खिलाफ सख्त अनुशासनात्मक कार्रवाई हो, हालांकि उन्हें सीबीआई ने गिरफ्तार कर लिया है चौदह तारीख को। कोलकाता पुलिस कमिश्नर विनीत गोयल का इस्तीफा भी लिया जाए।
चौथा है, स्वास्थ्यकर्मियों की सिक्योरिटी बढ़ाई जाए और पर्याप्त सुरक्षा उपाय सुनिश्चित किए जाने चाहिए। पश्चिम बंगाल के अस्पतालों और साथ ही मेडिकल कॉलेजों में थ्रेड कल्चर खत्म किया जाए। ये कुछ पांच प्रमुख बिंदु डॉक्टर्स ने बताए हैं जिसको लेकर लगातार मांग हो रही है। अब देखिए, 10 सितंबर को जो बैठक बुलाई गई थी, बोला गया था कि शाम 5 बजे तक सभी डॉक्टर्स अपने अपने काम पर वापस लौटे। डॉक्टर्स नहीं लौटे। उन्हें बुलाया गया जब मीटिंग के लिए तो mamata banerjee लगातार 1 घंटे 20 मिनट तक उनका इंतजार करती रहीं और डॉक्टर्स नहीं पहुंचे। डॉक्टर्स ने ये आरोप लगाया है कि हम जिसका इस्तीफा मांग रहे हैं, यानी कि राज्य, राज्य स्वास्थ्य सचिव जिसका हम इस्तीफा मांग रहे हैं इस पूरे मामले को लेकर, वही हमें बैठक के लिए बुला रहे हैं। ये तो सीधे तौर पर डॉक्टर्स और इस बैठक का अपमान होगा और इसके चलते डॉक्टर्स नहीं पहुंचे थे। उसके बाद फिर से बैठक बुलाई गई, लेकिन डॉक्टर्स चूंकि उनकी शर्तें थी कि सभी की जो स्ट्रीमिंग है, वीडियो उसका जारी होना चाहिए, लाइव स्ट्रीमिंग के लिए मना कर दिया गया था और इसके चलते डॉक्टर्स नहीं पहुंचे थे। 12 सितंबर को एक बार फिर से बैठक बुलाई गई है, लेकिन जितनी संख्या थी डॉक्टर्स की उससे कम बुलाया गया और इसके चलते डॉक्टर्स नहीं पहुंचे। ये लगातार जो मामला है ये गर्माता ही जा रहा था मीटिंग को लेकर, लेकिन अब आज जो होने वाली बैठक है इसमें क्या होगा वो आपको हम बताएंगे। दूसरी तरफ ये सरकार के साथ मीटिंग के लिए जो शर्तें डॉक्टर्स ने रखी हैं उसमें भी एक प्रमुख शर्त है जिसमें मीटिंग की रिकॉर्डिंग नहीं होगी। इसको लेकर देखना होगा कि आगे क्या रुख होता है। दरअसल मीटिंग में जूनियर डॉक्टर्स के 30 मेंबर्स के डेलीगेशन को शामिल करने की इजाजत मांगी गई। मीटिंग नबन्ना में हो और पारदर्शिता के लिए इसकी लाइव स्ट्रीमिंग जरूर की जाए। तीसरी बात है, मीटिंग का पूरा फोकस जूनियर डॉक्टर्स की 5 मांगों पर, जो कि हम आपको पहले बता चुके हैं, उस पर होना चाहिए। और चौथा है, मुख्यमंत्री mamata banerjee मीटिंग में जरूर शामिल रहें। देखिए, शाम को होने वाली बैठक और आज होने वाली सुनवाई, ये बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे दोनों ही पहलू, क्योंकि इसमें स्पष्ट हो जाएगा 3 गिरफ्तारियां जो हुई हैं उसके आधार पर क्या कुछ आगे एक्शन लिया जाना चाहिए, किस तरीके से इस पर आगे सीबीआई जांच करेगी वो भी देखना होगा। वहीं दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ने 9 तारीख को जब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई थी तभी कह दिया था कि जल्द ही सभी डॉक्टर्स काम पर लौटें, वरना उनके खिलाफ एक्शन लिया जाना चाहिए। ममता सरकार को साफ कर दिया था, लेकिन ममता सरकार असफल साबित हो रही है डॉक्टर्स को काम पर वापस ले जाने को लेकर, क्योंकि मरीज परेशान है, हॉस्पिटल में मरीजों की लाइन बढ़ती जा रही है, मौसम बदल रहा है और इसलिए और इसकी वजह से कुछ सीरियस कंडीशन में भी जो मरीज पहुंचते हैं उन्हें उचित इलाज नहीं मिल पाता है। अब आप ये देखिए कि सीबीआई ने जो कुछ प्रमुख रिपोर्ट सौंपी है उसको लेकर भी संशय बना हुआ है। दरअसल पहले जो स्टेटस रिपोर्ट सीबीआई ने दी थी उसमें कुछ सबूतों के साथ छेड़खानी की गई है, क्योंकि जो वीडियो रिकॉर्डिंग दी गई है उसमें कुछ तथ्य हैं और कुछ नहीं है। इसको लेकर सीबीआई ने कहा था कि पहले, इसको लेकर कोर्ट ने कहा था सीबीआई को कि पहले सीबीआई अपने पॉइंट्स क्लियर कर ले, उसके बाद दोबारा स्टेटस रिपोर्ट जारी करे, उस पर आगे फैसला लिया जाएगा। और एक रहस्य है कि 9 अगस्त की दोपहर ढाई बजे से रात साढ़े ग्यारह बजे के बीच जनरल डायरी में केवल 10 ही एंट्री हैं। क्या यह खुद लिखी गई है? क्योंकि डायरी में चार एंट्री ऐसी हैं जो कि काफी संदेह पैदा करती हैं। ऐसे कुछ प्रमुख पॉइंट्स हैं जिसको लेकर अभी लगातार बहस चलनी है। अब आपको बता दें कि आरजीकर हॉस्पिटल के पूर्व प्रिंसिपल को सीबीआई ने अरेस्ट कर लिया और ये साथ ही साथ एसएचओ हैं अभिजीत मंडल, इन्हें भी गिरफ्तार किया गया चौदह तारीख को। इन दोनों के ही ऊपर जो सबूत हैं उनसे छेड़खानी के आरोप लगे हैं। इन इनको कस्टडी में ले लिया गया है। सत्रह सितंबर तक ये सीबीआई की कस्टडी में रहने वाले हैं और आगे होने वाली सुनवाई के दौरान इनके भी आ, इनसे भी जवाब लिए जाएंगे। sanjay roy की गिरफ्तारी हादसे के एक दिन बाद ही हो चुकी थी और उससे भी लगातार पूछताछ हो रही है, लेकिन sanjay roy के लगातार बयान बदलने के बाद से थोड़ा संशय बना हुआ है कि क्या इसे जबरन ये कबूल करवाया जा रहा है और अभी भी स्थिति साफ नहीं हो पाई। तो तीन प्रमुख गिरफ्तारियों के बाद से सीबीआई जो स्टेटस रिपोर्ट फिर से कोर्ट में सौंपने वाली है, इसको लेकर लगातार नजर बनी हुई है। और बाकी आप तमाम खबरों के लिए बने रहिए नेटवर्क 18 के साथ।